फेस्टिवल सीज़न स्टार्ट हो चुका है और हम लोग अपने घर में कुछ ना कुछ तैयारी में लगे हुए हैं, घर को सजाने में और सफाई वगैरह का काम भी आप लोगों के घर में चल ही रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ रिजेक्टेड चूड़ियाँ निकाली हैं अपनी और इन्हीं के ही मैं बहुत ही प्यारे आइटम्स बनाने वाली हूँ, Decorative Items बनाने वाली हूँ दिवाली के लिए। स्वागत है आपका मेरे चैनल में, मेरा नाम है पूनम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर पहला आइडिया शेयर करती हूँ। यहाँ पे मैंने चार चूड़ी ली है और साथ में उसी की शेप के मैंने चार्ट पेपर लेके कट कर लिया है। और अब चूड़ी और जो पेपर है इसको आपस में इस तरीके से हॉट ग्लू की मदद से इसको चिपका देंगे। आप इसमें ग्लू भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी चिपक जाएगा आराम से। इस तरीके से ये मैं चिपका लूँगी। और एक दूसरे कलर का मैंने चार्ट पेपर लिया है और इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड किया है जैसे हम बचपन में फ़ैन बनाया करते थे ना, पहले एक साइड राइट और फिर लेफ़्ट, इस तरीके से मोड़ मोड़ के मैंने ये बना दिया है। अब इसको थोड़ा सा फोल्ड करूँगी और इसके मिड पॉइंट में ना स्टेपलर लगा दूँगी जिससे कि ये अटैच रहेंगे। इस तरीके से देखिए ये मैंने कर दिया है। अब इसको यहाँ पे ऐसे आपस में मिला के यहाँ पे मैं इसको चिपका दूँगी ग्लू से। चिपकाने के बाद अब एक साइड में फिर से ग्लू लगाऊंगी और उसको मैं चिपका दूंगी जो बैंगल है हमारी पहली, इसमें लगा दूंगी। देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर मैंने इसको मोड़ लिया है ना, बिल्कुल दिए का शेप लग रहा है ये देखिए। तो इसी तरह से दो कलर के ले रही हूँ मैं, एक लिया मैंने पर्पल और एक लिया है पिंक कलर। तो यहाँ पे भी मैं सेम वही करूँगी, फ़ैन बनाते थे जैसे हम बचपन में उसी तरीके से, और मिड पॉइंट में वही स्टेपलर और फिर उसको फोल्ड करके चिपका के और से फोल्ड करके उसको भी मैं वहाँ पर चिपका दूँगी। तो इस तरीके से मुझे चार बनाने हैं ये, तो दो पर्पल और दो पिंक लिए हैं मैंने। तो घर में पड़ी हुई कोई भी जो हमारे घर में बेकार चीज़ हो, हम उसका भी यूज़ करके बहुत अच्छी चीज़ें बना सकते हैं। आप मेरा पहला वीडियो भी देख सकते हैं, मैंने उसमें भी घर में पड़े हुए कार्डबोर्ड और वेस्ट कपड़े का बनाया हुआ था। तो यहाँ पर मैंने लिया है जो शीट होती है ना, स्पार्कल वाली शीट होती है, उस पे से मैंने येलो कलर का लिया है और जो दिए की बत्ती होती है वो मैंने शेप कट करके इसमें ग्लू से चिपका दी है इस तरीके से। देखिए तो कितना प्यारा लग रहा है ना, लग रहे हैं कि छोटे-छोटे दिए हैं और उसमें आ, बाती आ रही है येलो कलर की। तो यहाँ पे मैंने लिया है न्यूज़पेपर, इसको इस तरीके से फोल्ड करके एक स्टिक टाइप बना लेंगे। आप चाहे तो कोई स्टिक भी ले सकते हैं, हमारे आसपास तो घर पे मतलब पेड़ वेड़ नहीं है इतने अच्छे खासे, तो अगर आपके घर के आसपास कोई पेड़ है तो आप उसकी डाली भी कट करके यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, या कोई घर में बहुत ही सुंदर सा स्टिक हो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने न्यूज़पेपर को फोल्ड करके लिया है और साथ में इसके ऊपर चिपका दूंगी ये पर्पल वाला चार्ट पेपर।
इसको मैं इस तरीके से फ़ोल्ड कर दूंगी और आपके पास कोई भी सुंदर सी लेस हो या रिबन हो वो आप इसमें चिपका दीजिए इस तरीके से फ़ोल्ड करके। तो बीच-बीच में मैंने यहाँ पर ग्लू लगाया है, हॉट ग्लू लगाया है और इसको मैं फ़ोल्ड कर लूँगी पूरे अच्छे से। जिस तरह से एक बांसुरी को सजाते हैं ना, इस तरीके से मैंने इस स्टिक को कवर कर दिया है लेस से। तो देख सकते हैं ये पूरी रेडी हो गई है। अब मैं लूँगी जो रिबन होते हैं ना बच्चों के काम में, और मोस्टली आप ये देखेंगे जो सामान है ना बच्चों के स्कूल में काम में आते ही हैं, तो ये भी आपको इजीली घर में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए रिबन से इसको अटैच करना है। आप कुछ भी इसमें डिज़ाइन बना सकते हैं, कोई भी ऊपर नीचे करके जो आपको पसंद आए वो आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक ऊपर एक नीचे करके यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ। और आप चाहे तो जैसे एक साथ जैसे जाते हैं ना, आ, पहले बड़ा फिर छोटा फिर छोटा ऐसे करके, मतलब जो ऐसे, ये देखिए ये वाला शेप जो आपका मन करे आप उस तरीके से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इस तरीके नहीं बना रही हूँ, एक छोटा एक बड़ा करके मैं यहाँ पर अटैच करूँगी और ग्लू की मदद से इनको आपस में चिपका दूँगी। और ऊपर मैंने हैंग करने के लिए भी रिबन लगा दिया है। तो आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा यहाँ पर एक डेकोरेटिव आइटम बहुत ही घर में जो सामान होते हैं उससे बन के रेडी हो गया है। तो चलिए अब बना लेते हैं यहाँ पर दूसरा आइटम। तो यहाँ पर मैंने ली हैं इस तरह से छः चूड़ियाँ ली हैं और ये देखिए एक के साथ एक, यानी कि दो दो का मैंने पेयर बनाया है। ये देखिए एक पेयर या तीन पेयर बन गए हैं यहाँ पर। इनको मैं आपस में चिपका दूंगी और कोई भी आपके घर में ऊन हो ना, आप उसको लेके इस तरीके से पूरे जो बैंगल है उसमें लपेट दीजिए। तीनों में यही वाला ऊन, एक ही जैसा ऊन आप कर लीजिए। तो घर में आपके कैसे भी ऊन हो, लाल पीला नीला, वो सब चल जाएगा। और ये देख सकते हैं एक रिबन लिया है मैंने, येलो कलर का या गोल्डन कलर का बोल सकते हैं, वो लिया है, उसके ऊपर मैं इसे रैप कर दूंगी। तो बहुत ही सस्ता सामान है रिबन भी, ये दस रुपये में बहुत सारा रिबन आ जाता है गोल्डन वाला। और ऊन हमारे घर में है, बैंगल भी हमारे घर में है ही। तो इस तरीके से देखिए मैंने तीनों को रैप कर दिया है और यहाँ पर मैं ऊन लूँगी और नॉट लगाकर ऊपर इसका हैंग करने का बना दूँगी। ये देखिए ये यहाँ पे मैंने ले लिया है और ये सबसे ऊपर वाला हो गया जो हैंग करना है। अब यहाँ पर मैंने एक कार्डबोर्ड लिया है और तीनों बैंगल्स का यहाँ पर मैं शेप लूँगी और इसको कट कर दूँगी इस तरीके से। देखिए और यहाँ पर मैंने लिया है इस तरीके से स्पार्कल शीट है यहाँ पर। तो तीन है ना यहाँ पर सर्कल, तो तीनों ही अलग-अलग कलर के मैंने यहाँ पर शीट लिए हैं और सेम इसी नाप का, बैंगल के नाप का इसको भी मैं कट कर लूँगी। थोड़ा सा टाइम लगता है बस, और अपने हाथ से अगर हम कोई चीज़ बनाते हैं ना अपने घर को सजाने के लिए तो मन में बहुत अच्छी वाली फीलिंग आती है, है ना। तो यहाँ पर देखिए कार्डबोर्ड हैं तीनों, इनको मैंने पलटा है और यहाँ पर जो रिबन था ना येलो वाला, वही मैंने उसी से ही इनको अटैच कर दिया है यहाँ पर। ये देख सकते हैं यहाँ पर ये अटैच हो गया है। अब इसमें मैं ग्लू लगाऊंगी और जो शीट हमने कट की थी ना स्पार्कल वाली, इसको मैं अटैच कर दूंगी। तो आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी ऊपर नीचे लगा लीजिए, काफ़ी सुंदर लगते हैं ये। आप मेरे चैनल पर और भी वीडियोस देख सकते हैं। इसके अलावा मैं ऑर्गेनाइज़र वगैरह भी शेयर करती हूँ, वो भी देख सकते हैं। किचन टिप्स भी शेयर करती हूँ मेरे चैनल पे, तो एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो। और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने शीट लगाने के बाद इस तरीके से जो बैंगल मैंने रेडी की थी वो भी इसमें चिपका दी है। यहाँ पर मैं लटकन लगा रही हूँ, जो हमारे नॉर्मली सूट में लटकन लगती है ना दुपट्टे में या डोरी में, वो मैंने अटैच कर दी है नीचे वाले में, ये देख सकते हैं। और ये देखिए ये मैं शीशे लेके आई हूँ, बहुत ज़्यादा महंगे नहीं हैं, पाँच रुपये का पैकेट आता है ये भी। तो मैं यही बोलना चाहती हूँ कि अगर कोई सामान घर बाहर से हम लेके आते हैं ना तो बहुत महंगे होते हैं, लेकिन अगर घर में ही थोड़ा सा टाइम दे के और ये देखिए छोटी मोटी चीज़ें अगर ला के चीज़ें बनाते हैं ना तो बहुत पैसों की बचत भी हो जाती है और अपने हाथ से चीज़ें बनती हैं तो वो भी बहुत प्यारी लगती हैं। तो यहाँ पे मैंने सेट करके देख रही हूँ कि मुझे किस तरीके से मिरर लगाने हैं और जहाँ जहाँ मैंने सेट किए हैं फिर उसे मैं ग्लू की मदद से चिपका दूँगी। बाहर से महंगी चीज़ें लाने से अच्छा है कि घर में थोड़ी सी कोशिश करके ना अच्छी अच्छी चीज़ें बना ली जाए। तो यहाँ पर मेरे पास पॉम पॉम रखे हुए हैं, वो मैंने चिपका दिए हैं यहाँ पर दो। तो देख सकते हैं कितने अच्छा सा घर के ही सामानों से कितनी प्यारी चीज़ बन गई है। चलिए फिर नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने चार बैंगल ली है ग्रीन कलर की, इनको आपस में अटैच कर दिया है। तो हॉट ग्लू गन से यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी इसे पेस्ट करने में। आप जो फेविक्विक होता है ना वो यूज़ कर सकते हैं बैंगल को चिपकाने के लिए। अब यहाँ पर मैंने इसी शेप का देखिए चार्ट पेपर लिया है और कार्डबोर्ड लिया है। कार्डबोर्ड और चार्ट पेपर को मैंने आपस में चिपका दिया है और इसके ऊपर फिर मैं यहाँ पर बैंगल लगा दूँगी। और ना ये थोड़ा सा चौड़ा है, ये कड़ा है, इसके लिए मैंने कड़ा यूज़ किया है इस तरीके से देखिए। और यहाँ पर देखिए मैंने स्पार्कल शीट लगा दी है, तो देख सकते हैं आप कार्डबोर्ड है, उसके नीचे फिर मैंने चार्ट पेपर लगाया है और उसको फिर अटैच कर दिया है चूड़ियों के साथ। अब यहाँ पर मैंने मैरून कलर का देखिए इस तरीके से, जैसे फूल होता है ना, फूलों की पत्तियाँ होती हैं, उस तरीके से यहाँ पर मैंने दो पेटल्स बनाए हैं, एक मैरून रंग के और एक येलो कलर का। तो देख सकते हैं आप, एक के ऊपर मैंने इसके ऐसे पेस्ट कर दिया है और इसको हॉट ग्लू की मदद से मैं चिपका दूंगी। तो थोड़ा ऐसे चिपकाने में थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी तो मैंने इसको फिर पलटा है। पलटने के बाद अच्छे से आप इसे पेस्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी आसान है घर के सामान से ही चीज़ों को बनाना, और चीज़ें देखने में भी फिर बहुत प्यारी लगती हैं और पैसों की बचत तो होती ही है। तो यहाँ पर कुछ बीड्स हैं हार्ट शेप के, इसको मैं यहाँ लगा दूँगी और आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी आपके पास सामान हो ना उसे डेकोरेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ मोती हैं मेरे पास, तो बीच-बीच में यहाँ पर देखिए मैं मोती लगा दूँगी थोड़ी-थोड़ी दूरी पर। और इसमें ना बीच में कुछ नहीं रखेंगे क्योंकि जैसे दिवाली पे हम लोग दिया जलाते हैं ना, इसके बीच में हम दिया रख के जला सकते हैं, तो काफ़ी प्यारा लगेगा, ये देख सकते हैं आप। तो ये देखिए बन के रेडी हो गया है। बीच में दिया रखेंगे दीपावली के दिन तो कितना प्यारा लगेगा। चलिए फिर नेक्स्ट आइटम देख लेते हैं। यहाँ पर कोई भी वेस्ट होना आपका दुपट्टे का कपड़ा आप वो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने बैंगल को लिया है अंदर और इसको ऐसे फोल्ड कर दिया है। नीचे से जितना टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा हो आप उसे कट कर दीजिए। और फिर यहाँ पर मैंने इसे धागे से थोड़ा सा लपेटा है, नॉट लगा दूँगी यहाँ पर मैं। देखिए इस तरीके से मैंने इसको बांध दिया है। अब अपनी मर्ज़ी से यहाँ पर इसको कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए होते हैं ना ये वाले मोती टाइप होते हैं, इसको पेस्ट कर सकते हैं या लेस लगानी हो आपको लेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास ब्लू कलर का ही कपड़ा था, अगर आपके पास पिंक होना तो बहुत प्यारा लगेगा वो, या कोई भी आपके पास अच्छा शाइनिंग वाला कपड़ा हो, नेट का कपड़ा हो, उसमें ये और भी अच्छी चीज़ उभर के आती है। तो यहाँ पर देखिए बीच में मैं एक बीट लगा दूँगी हार्ट शेप की, और वहाँ मैंने वो बीड्स लगा दिए हैं। और एक लटकन लगा दूँगी यहाँ पर, जो हमारे दुपट्टे में और डोरी वगैरह में लगती है ना, वही वाला दुपट्टा वो है ये लटकन, वो मैंने सिल दी है यहाँ पर। तो बस यहाँ पे इतना सा काम है और इतना प्यारा, ये देखिए कितना प्यारा एक डेकोरेटिव आइटम बन के तैयार हो गया है। तो ये दो का पेयर होता है, एक साथ आप इसको डोर पे लगा सकते हैं, एक इस साइड और एक दूसरे साइड। तो सेम इसको भी मैंने ऐसे ही तैयार किया है, बीड्स लगा दिए हैं और लटकन लगा दी है। तो ये देखिए कितना प्यारा बन के रेडी हो गया है।
तो जितने भी सामान बनाए हैं मैंने घर में जो हमारे इजीली मिल जाती हैं चीज़ें और कम चीज़ों में इनको सजाया है मैंने, मतलब बना के तैयार किया है। तो बताइएगा आपको ये वीडियो और ये आइटम्स कैसे लगे। अगर पसंद आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, प्लीज़ भूलिएगा मत। और लाइक करना तो प्लीज़ बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।